इस वीडियो में हम बात करेंगी कि कैसे आप अपना एक Gmail account create कर सकते हैं So Gmail account create करने के लिए आप phone से भी कर सकते हैं और अपने laptop या desktop पे भी कर सकते हैं So आज मैं आपको जो तरीका बताऊंगा वो आपको मैं बताऊंगा कि आप laptop desktop के तुरू कैसे अपना Gmail account create करते हो तो अगर आप जैनना चाहते हो और सीखना चाहते हो इस चीज को तो आप continue इस वीडियो को लाज तक देख सकते हो सो हेलो दोस्तों नमस्कार मेरा नम है अवनी स्वागत करता हूँ आपका आपके यूट्यूब चैनल में जहां मैं हर रोज आपके लिए कुछ नहीं सीखने के लिए लापते रहता हूँ तो चली दिखाता हूँ आपको कैसे आप अपने जीमेल एकाउंट क्रेट करोगे अपने लैप्टॉप डेक्स्टॉप के थ्रूँ सो फोन से भी आप क्रेट कर सकते हो बट उसके लिए आपको दूसरा तरीका व्यूज करना पड़ता है बट मैं आपको जो तरीका बता रहा हूँ वह आपको लैप्टॉप से बताता हूँ अगर आप कमेंट करो नीचे तो मैं वह भी तरीका भी आपको सिखा दूँगा कि क बहुत ही आसान तरीके से अपना ग्रेट कर सकते हैं राइट वेट कर लेते हैं यहां पर हम क्लिक करने के बाद में जो हमारे सामने आएगा वह गूगल का फॉर्म आ जाएगा इसे मैं अपनी डिटेल डालेंगे अपना नेम फस्त नेम लास्त नेम और यूजर नेम डालें सो मैं पहले जीमेल एकाउंट बता देता हूं आपको कैसे करते हैं सो मैं डालता हूं यहां पर डिजिटल और यहां पर सेकेंड लास्त नेम में डालता हूं अवनीश राइट सो यहां पर हम अपना यूजर नेम डालेते हैं डिजिटल अवनीश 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 यहां पर password हम ले लेते हैं कुछ भी, password आप अपना create कर लीजिए, जो आपको create करना है, मैं यहां पर कर लेता हूँ, और password confirm कर लेता हूँ, confirm करने के बाद मैं next पर click करते हैं, next पर click करने के बाद मैं अब आप से पूछेगा कि जो आपको password save करना है या नहीं, कोई बात नहीं, तो मैं नमबर डाल लेता हूँ, हाँ नमबर सही है, next पे क्लिक करते हैं, आपके पास में OTP आएगा, मेरी फोन पे जो आपका होगा, वहाँ पे OTP आएगा, OTP को यहाँ पे डालना पड़ेगा, वह verification code है, वह verify करेगा, तो आ गया है, मेरे पास OTP और मैं डाल लेता हूँ, जीरो फाइब नाइन एट टू फोर, एक बार चेक करते हैं, जीरो फाइब नाइन एट टू फोर, ओके अब मैं verify करता हूँ, verify करने के बाद में यह आप से पुछेगा कि आपका date of birth क्या है, तो आप कोई भी डाल सकते हो, या फिर मैं भी डाल लेता हूँ, ऐसे मान के चलिए, मैं डाल लेता हूँ February 15 और यहाँ पर मैं कुछ भी डाल लेता हूँ, 1993 राइट और जेंडर यहाँ पर select कर लो, mail और next कर लो, राइट तो यह आप से information मांग लिए, अब recovery email भी वहाँ पर डाल सकते थे, बड़ कोई बाद नहीं, अब इसमें मुझे कुछ नहीं करना, यह पूछ रहेगी वीडियो कॉल के लिए, तो अभी मैं skip कर देता हूँ, बस बाद में आपन कर लेंगे जब भी, अब देखिए, यहाँ पर term condition आगे, इसकी privacy terms आगे, आपको यहाँ पर इसको agree कर नहीं है, आप जब तक accept नहीं कर तो यह आपको allow नहीं करता है account बनाने के लिए, आप इसको एक बार पढ़ लेना, अगर आप new हो तो, अब जिसे मैं तो कई सारे account बना चुका हो तो मुझे पता है, इनके term condition, privacy policy सारी पता है, इसलिए मैंने agree कर लिया, अब यह बस कुछी सेकेंड में, अभी account हमारा create होने हाला, यह देखिए, create हो गया, और यह आगया welcome बिस्टा लवनीश राइट, अब यहाँ पर जब क्लिक करोगे तो आप देखोगी कि आपका Gmail account create हो गया, यह बहुत आसान तरीका होता है, कुछ ही सेकेंड में देखा आपने कि आपका Gmail account create हो गया, कैसे लगा आपको यह वीडियो, comment box में comment करके बताइए, like करिए इस वीडियो को, दोस्तों के साथ में share कीजिए, चैनल को subscribe कर लिजी, bell notification on कर लिजी, इससे आपको हमारी नहीं नहीं जितनी भी latest वीडियो पढ़ेगी, उसकी notification आती रहेगी, so I hope सब लोग अच्छे से हो, बढ़िया मस्तर हो, मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई information के साथ, तब तक के लिए, bye bye, thank you.